अस्सलाम वालेकुम अगेन। इस वीडियो में जो हम चीज़ देखने वाले हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, तो बड़े ध्यान से सुनिएगा। मैं अभी आपको बताने वाला हूँ कि SQL का डेटाबेस बड़ी-बड़ी वेबसाइट से डाउनलोड करके आपने अपने लोकल सर्वर पे कैसे चलाना है। तो ये इस वीडियो का गोल है, ध्यान में रखिएगा। स्टार्ट करें, हम फिर एक्सप्लोर भी कर लेंगे, बोनस भी तो देखना है। ये एक वेबसाइट है, गौर से देख लें, mysql tutorials, ठीक है। उसके ऊपर mysql dash sample dash database dot A S P X है। ये मैंने कैसे निकाली है, मैंने सिर्फ गूगल पे लिखा था या बिंग पे लिखा था mysql files, और ये दूसरा लिंक आ गया था। ये लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी रख दूंगा, ठीक है जी। तो इसको हमने क्या किया, यहाँ से इन्होंने कहा कि mysql का सैम्पल डेटाबेस यहाँ से आप डाउनलोड कर लें। मैंने क्लिक किया, ये ऑलरेडी मेरे पास डाउनलोडेड था, मैंने फिर से कर लिया आपको दिखाने के लिए। मैं फिर गया अपने डेस्कटॉप के ऊपर, डेस्कटॉप पे SQL का फोल्डर बनाया हुआ है, इसके अंदर मैंने इसको ड्रैग कर लिया। सेम वही है, पहले वाला हो या दूसरे वाला हो। ड्रैग करने के बाद मैंने इस पर राइट क्लिक किया और विनजिप फोल्डर के साथ इसे एक्सट्रैक्ट कर लिया। जिन लोगों के पास ये एक्सट्रैक्शन की ऑप्शन नहीं आ रही, what they can do, they can go online और यहाँ पे लिखें विनजिप फॉर विंडोज़, ठीक है, और इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर लें। यहाँ से विनजिप डाउनलोड करके इंस्टॉल करेंगे तो आपके पास इस तरीके से जो कंप्रेस्ड फाइल है उसको एक्सट्रैक्ट करने की ऑप्शन आ जाएगी। एक्सट्रैक्ट करके हमारे पास ये SQL का डेटाबेस आ गया। अब हमने क्या करना है, mysql workbench पे जाना है। जाने के बाद हमने अपने रूट यूज़र अकाउंट के अंदर जाना है। जाने के बाद आप देख रहे होंगे हमारे पास Ammar DB है, Codanics DB है और ये तीसरा DB है। मैं रिफ़्रेश कर रहा हूँ और कोई DB नहीं है, ठीक है जी। मैं इसको बंद करता हूँ, इसको भी बंद करता हूँ। हमने अब इंपोर्ट करना है डेटा। हमारे पास यहाँ पे क्लिक करें तो create new SQL tab for executing queries आ जाएगा, ठीक है, लाइक दिस। हम अगर यहाँ पे क्लिक करें तो ये कहता है ओपन SQL files, ठीक है, और इसी तरीके से बाकी सारे जो बटन्स हैं वो यहाँ पे लगे हुए हैं। हमने अब देखना है ये वाला button, open an, open an SQL something, open a SQL not an, error क्या है मुझे बताएं। यहाँ पे मैंने क्लिक किया उस डेटाबेस को जो SQL के अंदर मैंने सेव किया है, डेस्कटॉप पे SQL के अंदर जो मैंने अभी एक्सट्रैक्ट किया उस पर क्लिक किया, ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद ये मेरे पास इस तरीके से फाइल आ गई, ठीक है। मैं इसको जूम आउट करके आपको दिखाता हूँ। ये पूरी SQL की फ़ाइल है। देखिए कितनी क्यूरीज लिखी हुई हैं और कितने number of you know rows, columns और सारा कुछ लिखा है। अब इसको अगर मैं अकेले अकेले पढ़ने लगूँ तो ये बहुत बड़ी चीज़ है ना। तो यहाँ पे आप देखें मैंने इंपोर्ट किया लेकिन यहाँ पे कोई असर नहीं पड़ा। तो अभी डाटा को इंपोर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, SQL का एक रूल होता है कि जब एक कमांड चलानी है उसको सिलेक्ट कर के आप ये थंडर बटन दबाते हैं, ठीक है, तो इससे वो कमांड रन कर जाती है। ठीक हो गया। अगर इस पर क्लिक करें तो जो कर्सर के अंडर है ना स्टेटमेंट वो सारी चलेगी। ठीक हो गया। इसे कर, इसे करेंगे तो वो एक्सप्लेन कमांड चला देगा। लेकिन मैं क्या करता हूँ, मैं कहीं पे भी क्लिक कर देता हूँ, सिलेक्ट नहीं करता, लाइक दिस क्लिक किया, क्लिक करने के बाद मैंने ये थंडर बटन पे क्लिक कर दिया, तो इसने ये सारी कमांड्स अगर चली जाएंगी, एरर कोई नहीं आएगी, तो इस तरीके से ग्रीन टिक्स आ जाएंगे। अगर कोई एरर आई तो उसके सामने ये इस तरह का वार्निंग साइन या कोई और साइन आ जाएगा। ठीक है जी। फॉर एग्जांपल फॉर नाउ इसका पूरा एरर कम आए हैं और ये रन कर गया। मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ा सा नीचे करता हूँ, इसको मैं कर देता हूँ बंद। अब ये देखें यहाँ पे अभी भी डेटाबेस नहीं आया। क्यों नहीं आया, सोचने वाली बात है यार। यहाँ पे डेटाबेस आ जाना चाहिए था अभी तक, क्या वजह हो सकती है? पंगा ही कर गया यार अमार। देखा, पागल बनाया ना आप लोगों को। इस पे क्लिक करें, डेटाबेस इज़ देयर। सो आपने यहाँ पे रिफ़्रेश पे क्लिक करना है, डेटाबेस आ जाना है, और जब तक आप इस पर क्लिक करके इसे एक्टिवेट नहीं करते आपके सामने इस तरीके से ये मॉडल चली जाना है। अब मैंने क्या किया है, बेसिकली वो सारे का सारा डेटाबेस जो एक क्वेरी के फॉर्म में था और उसकी जो स्पेस है 206 के बी है, ठीक है, SQL की स्पेस। आप देखें 206 के बी के अंदर हमारे पास कितने टेबल हैं, कस्टमर का अलहदा, एम्प्लॉय का अलहदा, ऑफिस का अलहदा, ऑर्डर डिटेल अलहदा, ऑर्डर्स अलहदा, पेमेंट्स अलहदा, प्रोडक्ट लाइंस अलहदा और प्रोडक्ट्स अलहदा। अब अगर आप जाएं तो यहाँ पे इसकी सारी इन्फॉर्मेशन भी दी गई है कि डेटा है क्या, ठीक है। यहाँ पे वो कहता है क्लासिक मॉडल मॉडल डेटाबेस है, MySQL का सैम्पल डेटाबेस है। क्यों उसने दिया, वो कहता है कि आपको हेल्प करने के लिए कि आप इस पे काम कर सकें। उसने डिटेल भी बताई है कि अगर आपकी फ़ाइल नहीं चलती तो इस तरीके से आपने करना है, और अगर चलती है तो इस तरीके से करना है, ठीक है। फिर वो उसने ये भी कहा कि डेटा को शो करवाना है तो ये कमांड्स वगैरह लिखें, सारा कुछ उसने डिटेल में बताया, ठीक है। और उसने पूरी डिटेल इसकी दी हुई है कि इन डेटाबेसेस को आपने कैसे यूटिलाइज़ करना है, अगर आप गौर से देखें इसे। बट स्टिल मैं क्या करता हूँ, मैंने टेबल पे गया तो हमने अपने जो मेथड अभी सीखे उनको यूटिलाइज़ तो करना है ना। यहाँ पे गया कस्टमर के ऊपर मैंने सारे के सारा कस्टमर का टेबल ओपन कर लिया। तो आप ज़रा ध्यान से देखें, इसको मैं बंद करता हूँ यहाँ से, इसको थोड़ा सा ऊपर करता हूँ, तो ये मेरे पास कस्टमर नंबर है, इसमें कस्टमर नेम है, ठीक है। मैंने इस पर क्लिक किया तो ये सेट हो गया असेंडिंग ऑर्डर से, ठीक है। अगर दोबारा क्लिक करेंगे डिसेंडिंग से हो जाएगा। असेंडिंग का मतलब है कि ऊपर से नीचे नंबर जा रहे हैं, सॉरी नीचे से ऊपर जा रहे हैं, 103, 112 ऐसे। डिसेंडिंग का मतलब है ऊपर से नीचे आ रहे हैं, ठीक है। जैसे जहाज़ डिसेंड कर रहा होता है जब नीचे आ रहा होता है, जब टेक ऑफ करता है वो असेंड कर रहा होता है। तो कस्टमर नेम है, लास्ट नेम है, कस्टमर फर्स्ट नेम है, फ़ोन है, एड्रेस लाइन है, और हमारे पास क्या है जी, एड्रेस लाइन 2 है, सिटी है, स्टेट है, पोस्टल कोड है, कंट्री एंड सेल्स, एम्प्लॉय है, क्रेडिट लिमिट है, ठीक है जी। ये रिजल्ट है। समझ आ गई बात की।
अब अगर रिजल्ट्स ग्रिड आ गया, अब अगर हम इसको क्लिक करें तो वो एक एक कस्टमर का हम एडिट भी कर सकते हैं डेटा, और इस तरीके से हम डिफरेंट स्कीमा, क्यूरी, व्यूज़, वो सारी चीज़ें देख सकते हैं। यहाँ पे अगर रिजल्ट ग्रिड पे क्लिक करें तो ये हमारे पास डेटाबेस आ गया जिसके अंदर ये तकरीबन रोज़ है, ठीक है जी, और इस तरीके से हम इसे देख सकते हैं। सही हो गया, यहाँ तक क्लियर हो गया। अब एम्प्लॉयज़ वाले पे क्लिक करके देखते हैं तो आप यहाँ पे देखें टैब्स बनती जा रही हैं। अब एम्प्लॉयज़ वाला देखा, एम्प्लॉयज़ वाले में ये सारी चीज़ें हैं, ऑफिसेज वाला देखा, ऑफिसेज वाले में ये सारी चीज़ें हैं। तो अगर हम ऑर्डर डिटेल देखेंगे ये चीज़ें। अब मैं चाहता हूँ कि कस्टमर की इन्फॉर्मेशन लेनी, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ये देखें, तो ये क्या करेगा, हमें क्लासिक मॉडल्स डॉट कस्टमर की डिटेल दे देगा कि डेटाबेस कहाँ पे है, किस तरीके से डेटाबेस बना है, ठीक है, सारा कुछ इसमें आ गया। कॉलम्स कौन कौन से हैं, ये सारे इसके अंदर कॉलम्स हैं, ठीक है जी, ये आप चेक करें। अगर आप वैसे ना देखना चाहें तो इस तरीके से आप कॉलम्स देख सकते हैं, ठीक है। इंडिसेस भी हैं, ट्रिगर्स भी हैं, फॉरेन कीज़, पार्टीशन, ग्रांट्स, डीडीआर, ठीक है जी। तो इस तरीके से आप इसको डेटाबेसेस को देख सकते हैं। सही हो गया जी। अब अगर आपने फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कस्टमर्स वाला देखता हूँ, ठीक है, सेलेक्ट दिस फ्रॉम कस्टमर्स आ गया, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे ये देखना चाहूँ, फॉर एग्जांपल यहाँ पे सिटी जो है कि सिटी के नैंटेस वाले कितने हैं, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे लिखूँगा, क्या लिखूँगा अब आपने बताना है। यहाँ पे हमने लिख दिया सिलेक्ट स्टैरिक फ्रॉम दिस। अब यहाँ पे वेयर क्लॉज लगानी है हमने, where city is equal to what, Nantes, ठीक है जी। इसको हम रन करते हैं सभी को सिलेक्ट करके, तो चेक करें जहाँ पे नैंटिस थे सिटी वो हमारे पास वैल्यूज़ आ गई। तो इस तरीके से हम यहाँ पे वो सारी कमांड्स ला के देख सकते हैं जो हमने पहले लगाई थी। ठीक हो गया, इजी पीजी। अब चलते हैं हम एम्प्लॉयज़ वाली साइड पे, क्योंकि एम्प्लॉयज़ की होपफुली यहाँ पे काफ़ी चीज़ें दी होंगी। ऑफिस कोड है, रिपोर्ट टू जॉब टाइटल है, ठीक है, ये चेक करें, सेल्स रिप्रेजेंटेटिव ज़्यादा हैं और ये सारी चीज़ें। ऑफिस के अंदर देखा जाए तो सिटी सैन फ्रांसिस्को में इनके सेवन ऑफिस टोटल हैं। ऑर्डर डिटेल्स देखा जाए तो ये ऑर्डर की डिटेल है, आप गौर करें तो, ठीक है जी। प्रोडक्ट कोड है और ऑर्डर लाइन नंबर है और सारी चीज़ें। अब दोबारा से ऑर्डर दूसरा देखते हैं तो आप चेक करें कि यहाँ पे order number, order date, required date, ship date, status, comments, customer number, ठीक है जी। अब अगर कस्टमर पे जाएं तो यहाँ पे भी हमारे पास customer name and customer number है। अब जो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ relational databases की, वो गौर से देखिएगा। यहाँ पे अगर कस्टमर्स को हम देखें तो कस्टमर्स के name, contact number, first name, phone number और सारी डिटेल उसकी दी हुई है और उसको क्रॉसपॉन्ड किया गया है एक सौ तीन यानी कि कस्टमर नंबर से।
अब जब कोई ये वाला कस्टमर ऑर्डर कोई सबमिट करवाता है तो बेसिकली क्या होता है, उसकी कस्टमर नंबर के अगेंस्ट वो ऑर्डर सबमिट हो जाता है और उस ऑर्डर को प्रोसेस किया जाता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल एक बंदे ने टूथब्रश ऑर्डर किया तो उसका कस्टमर नंबर वहाँ पे आ जाएगा और साथ ही वो कर देता है शाम को एक सोडा की कैन, कल को वो मेहंदी का ग्लास कर देता है, मेहंदी का ग्लास नहीं होता, मेहंदी की कोन होती है, तो मेहंदी की कोन ऑर्डर कर देता है। ईद आ जाती चूड़ियाँ और उसकी बीवी बहुत कुछ ऑर्डर कर देती है, लेकिन उसी की आईडी से। तो अगर हम हर ऑर्डर के साथ उस बंदे की ये कस्टमर सारी डिटेल लिखते जाएंगे, सर जस्ट इमेजिन कि हम बार बार उसका नेम, कॉन्टैक्ट नंबर सारा कुछ लिखें, तो क्या होगा, अगर वो बंदा अपनी जगह चेंज कर जाता है तो हमें जितने ऑर्डर्स उसने प्लेस किए थे सारे के सारे की जगह पे उसके एड्रेस, नेम और बाकी सारी चीज़ें चेंज करनी पड़ेंगी। बट अगर relational डेटाबेस है तो हमने सिर्फ एक डेटाबेस के अंदर उसकी इंफॉर्मेशन अपडेट करनी है, बाकी ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाना है, ठीक है जी। तो इससे हमारा टाइम भी बचता है और बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज भी बचते हैं, और एक एक इन्फॉर्मेशन अगर एक बंदे की ऐड कर रहे हैं तो हमें कितना फ़ायदा हो रहा है रिलेशन बनाने का, और अगर ज़्यादा बंदों की कर रहे हैं तो कितना फ़ायदा हो रहा है, ठीक है जी। और इसी तरीके से अगर हम प्रोडक्ट लाइन को देखें तो उसके अंदर भी आपको डिफरेंट किस्म की चीज़ें रिलेशन में नज़र आएंगी। अब इसका एक और फ़ायदा ये है कि फॉर एग्जांपल अगर आप फेसबुक यूज़ कर रहे हैं तो फेसबुक यूज़ करते वक्त आपकी डिटेल एक दफ़ा प्रोफाइल में ऐड हो गई है। अब जहाँ जहाँ आप क्लिक कर रहे हैं हर दफ़ा वो नहीं होना कि इस बंदे ने अब फेसबुक पे जाके ये वाली वीडियो देखी सारी डिटेल आ जाए, नहीं, हमें एक यूनिक आईडी मिल गई है, उस यूनिक आईडी के बेस पे सारे काम हो रहे हैं। इसी वजह से उसी यूनिक आईडी को उसी यूनिक आईडी और उसकी एक्टिविटीज़ के बेस पे एल्गोरिथम के थ्रू एडवर्टीज़मेंट नज़र आती हैं। तो ये इस वजह से relational डेटाबेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। तो आज हमने क्या देखा कि डेटाबेस को किस तरीके से इंपोर्ट करना है और किस तरीके से हमने इसको यूटिलाइज़ करना है। अब एक और काम करते हैं हम, हम ऑर्डर्स को यहाँ से, बल्कि कस्टमर्स को यहाँ से हम एक्सपोर्ट करते हैं। एक्सपोर्ट किया हमने इसको कस्टमर्स के नाम पे, तो हमने इसको एक्सपोर्ट किया कस्टमर्स को। कस्टमर्स को एक्सपोर्ट करने के बाद हम फोल्डर में जाते हैं तो ये हमारे पास कस्टमर्स की ये सारी डिटेल आ गई। अब अगर आपने इस पर कोई एनालिसिस करना है, कोई ग्राफ बनाना है, तो क्या करेंगे, अगली वीडियो में देखना ना भूलें। मैं आप ही आपको बताऊंगा कि पांडास की लाइब्रेरी को यूज़ करते हुए छोटे डेटाबेस को किस तरीके से इंपोर्ट करना है और कैसे यूटिलाइज़ करना है, ठीक है। तो जुड़े रहें, नेक्स्ट वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, कहीं जाना नहीं है।